वायु, जल या भूमि में अनचाहे परिवर्तन जो मनुष्य एवं जीवधारियों के लिए हानिकारक हो कहलाता है तो वो प्रदूषण कहलाता है। मानव जनित पर्यावरणीय प्रदूषण कहलाते हैं, तो मानव जनित पर्यावरणीय प्रदूषण जो कहलाते हैं वो एंथ्रोपोजेनिक यानी परजैविक कहलाते हैं। जैविक विघटित प्रदूषण है तो जैविक विघटित प्रदूषक जो है वाहित मल है। वायु प्रदूषक सीसा से प्रभावित अंग है तो वायु प्रदूषक सीसा से प्रभावित अंग उदर है। तंत्रिका तंत्र संबंधित रोग होता है तो तंत्रिका तंत्र संबंधित रोग सीसा से होता है। तंत्रिका तंत्र संबंधित रोग होता है तो तंत्रिका तंत्र संबंधी रोग जो है सीसा से होता है। एस्बेस्टॉन धूल से प्रभावित अंग है, एस्बेस्टॉन धूल से प्रभावित अंग फेफड़ा है। पारा प्रभावित करता है तो पारा जो है मस्तिष्क को प्रभावित करता है, पारा प्रभावित करता है तो पारा मस्तिष्क को प्रभावित करता है। वायु प्रदूषक कार्बन मोनोऑक्साइड प्रभावित करता है तो वायु प्रदूषक कार्बन मोनोऑक्साइड रक्त धाराओं को प्रभावित करता है। भूमिगत जल को प्रदूषित दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक है तो आर्सेनिक है। भूमिगत जल को प्रदूषित दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक है तो आर्सेनिक है। जल प्रदूषण को मापने हेतु जांच की जाती है तो जल प्रदूषण को मापने हेतु जो है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड की जाती है। मनुष्य की में रक्तदाब बढ़ाकर दिल संबंधित रोग उत्पन्न करता है। मनुष्य में रक्तदाब बढ़ाकर दिल संबंधी रोग उत्पन्न करता है तो वायु प्रदूषक कैडमियम करता है। ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग किया जाता है तो ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग प्रकाश रासायनिक धुआं के लिए किया जाता है। पीएम तथा एसपीएम संबंधित है तो पीएम तथा एसपीएम जो है प्रदूषण से संबंधित है। पीएम का तात्पर्य है तब पर्टिकुलर मैटर होता है। पीएम का जो तात्पर्य होता है पर्टिकुलर मैटर होता है। एसपीएम जो होता है वो सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर होता है। वायु प्रदूषक है तो वायु प्रदूषक कार्बन मोनोऑक्साइड सॉरी वायु प्रदूषक है तो कार वायु प्रदूषक जो है carbon monoxide, sulphur dioxide, hydrogen sulphide है। तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल के यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में किस गैस का रिसाव हुआ था? तो तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल की यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में मिथाइल आइसोसाइनाइड यानी एमआईसी का रिसाव हुआ था। मिनी माता रोग होता है तो मिनी माता रोग पारायुक्त जल से होता है। मिनी माता रोग जो होता है पारायुक्त जल से होता है। मिनी माता रोग सबसे पहले हुआ था तो मिनी माता रोग जो है सबसे पहले जापान में हुआ था।
नदियों में जल प्रदूषण की माप की जाती है तो नदियों में जल प्रदूषण में ऑक्सीजन की घुली हुई मात्रा से की जाती है। नदियों में जल प्रदूषण की माप जो है की जाती है ऑक्सीजन में घुली हुई, ऑक्सीजन की घुली हुई मात्रा से की जाती है। सिगरेट के धुएँ का एक, सिगरेट के धुएँ का मुख्य प्रदूषक है तो सिगरेट के धुएँ का मुख्य प्रदूषक कार्बन मोनोऑक्साइड एवं बेंजीन है। सिगरेट के धुएँ का मुख्य प्रदूषक कार्बन मोनोऑक्साइड एवं बेंजीन है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड दिल्ली में है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड दिल्ली में है। जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम बना तो उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में बना। जल संरक्षण प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम बना तो उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में बना। वाहनों से निकलने वाले धुआँ में पाया जाता है तो वाहनों से निकलने वाले धुआँ में कार्बन मोनोऑक्साइड एवं सीसा पाया जाता है। कारखानों से निकलने वाला, निकलने वाले धुओं में मुख्य रूप से पाया जाता है तो कारखानों से निकलने वाले धुओं में मुख्य रूप से कार्बन डाइऑक्साइड पाया जाता है। अम्ल वर्षा मिश्रण है तो अम्ल वर्षा जो है कार्बन डाइऑक्साइड एवं नाइट्रोजन ऑक्साइड का मिश्रण है। अम्ल वर्षा एस ओ टू और एन ओ का मिश्रण है। अम्ल वर्षा के रूप में पृथ्वी पर गिरते हैं तो अम्ल वर्षा के रूप में पृथ्वी पर सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल गिरते हैं। डीडीटी होता है तो डीडीटी जो होता है अजैव अपघटनीय प्रदूषक होता है। डीडीटी होता है तो डीडीटी जो होता है अजैव अपघटनीय प्रदूषक होता है। सागर से निर्मित ऐतिहासिक इमारतों को हानि पहुंचाता है। साग सॉरी संगमरमर से निर्मित ऐतिहासिक इमारतों को हानि पहुंचाता है तो संगमरमर से निर्मित ऐतिहासिक इमारतों को सल्फर डाइऑक्साइड पहुंचाता है हानि। ग्रीन मफलर संबंधित है तो ग्रीन मफलर जो है ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है। ग्रीन मफलर संबंधित है तो ग्रीन मफलर ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है। चावल के खेतों से निकलने वाला प्रदूषक है तो चावल के खेतों से निकलने वाला प्रदूषक मीथेन है।